हेलो दोस्तों, आज मैं आया हूँ फिर एक नई वीडियो के साथ और आज इस वीडियो में हम सीखेंगे टू stage regulartor का इस्तेमाल करना। ये क्यों इस्तेमाल किया जाता है? बेसिकली क्या है, नाइट्रोजन का जो प्रेशर होता है, आप देख सकते हैं पीएसआई में लिखा हुआ है, ये बहुत ज़्यादा होता है। आप देख रहे हैं हज़ार से लेके ये पाँच हज़ार तक भी हो सकता है। जनरली 1500 से 3000 का प्रेशर होता है, लेकिन इसके अंदर जो मीटर लगा हुआ है वो थोड़ा ज़्यादा रीडिंग का लगा हुआ है, तो नाइट्रोजन का प्रेशर 1500 से 3000 तक हो सकता है, वो बहुत ही ज़्यादा प्रेशर होता है। तो नाइट्रोजन को हम यूज़ करते हैं लीक टेस्ट करने के लिए। तो कभी-कभी क्या होता है, नाइट्रोजन का आपने सिलेंडर ओपन किया और गलती से वो आप बंद नहीं कर पाए और मशीन के अंदर बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन जाने से क्या हो सकता है, कोई भी इंसिडेंट हो सकता है। नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा हार्मफुल गैस है, तो उसको, क्योंकि उसका प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए हम उसको आपको सजेस्ट करते हैं कि आप ये टू stage regulartor का इस्तेमाल करें। तो ये टू stage regulartor क्या होता है, ये टू stage regulartor, ये एक तो आपको मीटर लग दिखाई दे रहा होगा, ये वाला मीटर जो होता है ये यूज़ किया जाता है सिलेंडर में एक्चुअल प्रेशर कितना है। जैसे सिलेंडर में एक्स वाई जेड हज़ार पी एस आई प्रेशर है तो सिलेंडर का प्रेशर ये दिखाएगा। अभी हमने इसको ऑफ किया हुआ है तो इसलिए इसमें नहीं दिखा रहा है। तो जब आप ये वाला मीटर जो है ये सिलेंडर का प्रेशर दिखाएगा, जो भी प्रेशर होगा। तो आप अब इसका आपने यहाँ से इसको ओपन किया, ठीक है, ये दूसरा वाला जो मीटर दिया हुआ है, इस सिलेंडर वाला प्रेशर इससे दिख रहा है, बाकी जो प्रेशर आप मशीन में देना चाहते हैं वो इस regulartor से, हम इस regulartor से आप रेगुलेट कर सकते हैं। तो आपने क्या किया, ये, ये वाला तो किसके लिए था, ये सिलेंडर का प्रेशर के लिए, सिलेंडर में कितना प्रेशर है। बाकी आप, आपको मशीन के अंदर सपोज आपको 100 पी एस आई डालना है या 200 पी एस आई डालना है, तो आपने इस regulartor से रेगुलेट किया और यहाँ पर प्रेशर दिख गया हमको कि हमें 200 प्रेशर आ गया है। अब हम ये वाला वाल्व बंद करके ये 200 प्रेशर मशीन के अंदर छोड़ सकते हैं। ये बिल्कुल अलग फिर सेपरेट हो जाता है एक तरीके से। तो एक ये सेफ्टी के लिए यूज़ किया जाता है और हम सजेस्ट करेंगे आप इसको इस्तेमाल करें जब आप नाइट्रोजन का सिलेंडर यूज़ कर रहे हैं, तो इस का ज़रूर इस्तेमाल करें। इतना ही था इस वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।